ईंट का कोई भी काम शुरू करने से पहले आम तैयारी कार्यों को पूरा करना न भूलें। सुरक्षा उपकरण पहन लें। आवश्यक सामग्रियों और औजारों या साधनों को इकट्ठा कर लें। कार्यस्थल को चिन्हित करें और उसे साफ़ करें। ईंटों का चयन करें। ईंटों को पानी में भिगो दें। ईंटों को क्रमबद्ध रूप से रख दें। गारा तैयार करें। कार्यस्थल को चिन्हित करें। कार्यस्थल का वह स्थान निर्धारित करें जहाँ आप 14 इंच मोटा ईंट का कॉलम बनाना चाहते हैं। कार्यस्थल को साफ़ करें। साफ़ करते समय ध्यान रखें कि धूल आपकी नाक में न जाए। बेहतर होगा यदि आप धूल का नकाब पहन लें। चाक का इस्तेमाल करके कॉलम के चारों फलकों को चिन्हित करें। मेजरिंग टेप अर्थात मापन फीते का इस्तेमाल करके ये सुनिश्चित करें कि भुजाओं या फलकों की लंबाई 14 इंच है। जिस स्थान पर ईंट कॉलम बनाना है, वहाँ पर गारा डालें। इस्तेमाल के लिए उपयुक्त गारा तैयार हो जाने पर चयनित सतह पर गारे को डालकर लगभग एक इंच मोटी परत बनाएँ। पहला कोर्स बिछाएँ। गारा डालने के बाद एक ईंट को स्ट्रेचर के रूप में बिछाएँ। इस स्ट्रेचर के पास ईंट को हेडर के रूप में और फिर उसके बाद ईंटों को क्रमशः स्ट्रेचर और एक हेडर के रूप में बिछाएँ। इस प्रकार एक चौकोर तैयार हो जाएगा। बीच की खाली जगह में आधी ईंट डालें। मेसन स्क्वायर का इस्तेमाल करके सुनिश्चित करें कि कोना समकोण हो।
मेजरिंग टेप का इस्तेमाल करके सुनिश्चित करें कि लंबाई 14 इंच है। अब गारा डालें। सभी जोड़ों में गारा भर दें। गारा भरते समय यह सुनिश्चित करें कि उनमें कोई खाली जगह रह जाए। सतह को समतल करें। दूसरा कोर्स बिछाएँ। पहले कोर्स के ऊपर गारा डालने के बाद पहले कोर्स में रखे गए हेडर के ऊपर ईंट को स्ट्रेचर के रूप में रखें, जो हमने पहले कोर्स में रखी थी। इस स्ट्रेचर के पास एक हेडर के रूप में एक ईंट रखें, उसके बाद एक स्ट्रेचर और हेडर रखें। बीच में दिखाई देने वाली खाली जगह में आधी ईंट रखें। प्लम बॉब का इस्तेमाल करके सुनिश्चित करें कि कोने सीधे हैं। मेसन स्क्वायर का इस्तेमाल करके सुनिश्चित करें कि कोने समकोण हैं। अन्य कोर्सों में भी इसी बनावट को दोहराएँ। अब जबकि आपने दूसरा कोर्स पूरा कर लिया है, अगले कोर्सों में भी इसी बनावट को दोहराएँ। देखिए, आपने ईंट का एक कॉलम बना लिया है।